आज हम आपको रेफरेंस टैब के टेबल ऑफ अथॉरिटीज़ के अंतर्गत सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। यदि आपके पास कोई ऐसा Document है जिसमें बहुत सारी Category जैसे कि fruits, junk food and vegetables को दर्शाया गया है और आप चाहते हैं कि जितनी भी Category हमने Document में बनाई है उन सभी Category का एक Table तैयार हो जाए और बाद में अगर हम कोई और Category उसमें Add करना चाहें तो वह भी हम आसानी से कर सकें, तो यह काम हम Mark Citation की मदद से किसी भी Category को मार्क करके और टेबल ऑफ अथॉरिटीज़ यानी टीए की मदद से आप मार्क की गई सभी Category को एक साथ एक Page पर Index कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप किसी भी Category तक आसानी से पहुंच सकते हैं क्योंकि उस Category के आगे Index पर पेज नंबर भी लिखा होता है, जैसे कि टेबल ऑफ कंटेंट में होता है। तो चलिए अब हम इसे प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपको समझाने के लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर पहले से ही एक टेबल ऑफ अथॉरिटीज़ का एक Index तैयार किया हुआ है। जैसा कि आप देखेंगे हमने जो सबसे पहली Category ली है वो यहाँ पर Fruits के लिए है, दूसरी जो Category है वो हमारी Junk Food की है और तीसरी हमारी Vegetables की है। आप देखेंगे Fruits के अंदर हमारे पास यहाँ पर लेमन, स्ट्रॉबेरी और ऑरेंज जो आपको दिखाई दे रहा है वो पेज नंबर दो पर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। नीचे की तरफ अगर मैं आपको स्क्रॉल करके दिखाऊं तो यहाँ पर आप देखेंगे पेज नंबर दो पर एडवांटेज ऑफ Fruits है, यानी कि इसमें तीनों Fruits यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, जैसे लेमन्स की बात करें, स्ट्रॉबेरी की बात करें और ऑरेंज की बात करें। इसी तरीके से अगर हम ऊपर की तरफ वापस से जाते हैं और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर Junk Food है और यहाँ पर आप देखेंगे पेज नंबर फोर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यानी Junk Food के जितने भी हमने Categories यहाँ पे ली हैं वो यहाँ पर पेज नंबर फोर पर आपको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर पेज नंबर फोर पर चले जाते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर एडवांटेज ऑफ Junk Food है और उसके जितने भी आपकी Categories हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। इसी तरीके से पेज नंबर थ्री पर अगर हम आते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे एडवांटेज ऑफ Vegetables हैं और इसकी भी Categories आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब आप यहाँ पर देखेंगे हमारा जो Fruits है वो पेज नंबर दो पर है, बट Junk Food जो है वो हमारा पेज नंबर चार पर आपको दिखाई दे रहा है और नीचे जो वेजिटेबल है वो हमारा यहाँ पर पेज नंबर तीन पर आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो हमारे Fruits और Junk Foods और Vegetables हैं इनको बेसिकली अल्फ़ाबेट के हिसाब से सॉर्ट किया गया है। ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो टेबल ऑफ अथॉरिटी है वो इसको बाय डिफ़ॉल्ट सॉर्ट कर देता है।
जैसे हम बात करें एफ के बाद जो अगला टेक्स्ट आता है, यानी अगर हम ए बी सी डी को रीड करते हैं तो एफ के बाद जो अगला टेक्स्ट आता है वो जे आता है और जे के बाद हमारा वी आता है। जैसे मैं बात करूं एफ के बाद जी एच आई और उसके बाद जे आ जाता है, तो यानी एफ के बाद जे हमारा जो है वो सीक्वेंस में है और उसके बाद हमारा वी आता है। तो इस तरीके से हमारा ये इंडेक्स बना हुआ है। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप इस तरीके का इंडेक्स क्रिएट करना चाहते हैं तो आप किस तरीके से उसे कर सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक नई फाइल ले लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने वही Document फिर से इंसर्ट किया है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर क्लिक करना है, यानी आपके पेज के सबसे स्टार्टिंग word पर क्लिक करना है। आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करना है। जैसे ही आप कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर पेज वन ब्लैंक आ जाएगा। मैं इसे मल्टीपल पेजेस में व्यू करके आपको दिखा देता हूँ। आप व्यू टैब में जाइए और यहाँ पर मल्टीपल पेजेस को सिलेक्ट करिए। मल्टीपल पेजेस को जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा एक ब्लैंक पेज है और बाकी जितनी भी हमारी Categories हैं वो यहाँ पर आपको नीचे दिखाई दे रही है। टेबल ऑफ अथॉरिटीज़ का यूज़ करने के लिए अब हमें जाना होगा यहाँ से रेफरेंस टैब में और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा मार्क साइटेशन का। मार्क साइटेशन का यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें अपनी Categories को सेलेक्ट करना होगा। तो वापस से हम अपने पेज को जूम कर लेते हैं। जूम करने के बाद हम नीचे की तरफ आते हैं स्क्रॉल करके और यहाँ पर सबसे पहले हम लेमन्स को सेलेक्ट करते हैं। सबसे पहले लेमन्स को सेलेक्ट करने के बाद हमें जाना होगा यहाँ पर रेफरेंस टैब के मार्क साइटेशन वाले ऑप्शन पर। इस पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर मार्क साइटेशन का आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स रिप्रेजेंट हो जाएगा। और इसके बाद Categories के अंदर जैसे आप स्क्रॉल बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी Categories दिखाई देगी, जिसमें हमें अपनी Category रखनी है Fruits. तो आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर हमारी Fruits के नाम से कोई भी Category आपको यहाँ पे दिखाई नहीं दे रही है। तो अगर आपके पास कोई भी Category आपको दिखाई ना दे तो आप खुद से कोई भी Category कैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं, मैं आपको वो बता देता हूँ। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर जो पहले से ही Categories दी गई हैं उन्हें छोड़कर नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर आपको कुछ नंबर्स दिखाई दे रहे हैं। तो इनमें से कोई भी नंबर आप सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर टेन नंबर को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Category का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे टेन नंबर की जगह पर आप क्या रिप्लेस करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर अपना रिप्लेस word यहाँ पर टाइप कर देते हैं। मुझे यहाँ पर क्या चाहिए, मुझे यहाँ पर Fruits चाहिए, तो मैं यहाँ पर Fruits टाइप कर देता हूँ। Fruits टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा रिप्लेस का एक ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारी फ्रूट की Category Add हो चुकी है। और उसके बाद आप इसे सेलेक्ट करके यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर Category में आपको Fruits दिखाई दे जाएगा। इसके बाद सीधे आपको यहाँ पर मार्क पर जाना है और यहाँ पर जैसे आप मार्क पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो लॉन्ग साइटेशन है, यानी कि जो साइटेशन हमने क्रिएट किया था वो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा। इसी तरीके से इस Category में जितनी भी साइटेशन आप Add करना चाहते हैं आप Add कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम सेकंड साइटेशन यहाँ पर यूज़ करते हैं, सेकंड साइटेशन हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं स्ट्रॉबेरी को, तो यहाँ पर हम स्ट्रॉबेरी को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर मार्क साइटेशन पर जाकर के क्लिक कर देंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पर स्ट्रॉबेरी का जो टेक्स्ट था वो अपने आप यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर Category में आपको Fruits को रखते हुए सीधे आपको मार्क बटन पर क्लिक कर देना है।
इसी तरीके से हम तीसरे वाले को भी सिलेक्ट कर लेते हैं। हम यहाँ पर ऑरेंज को सिलेक्ट करते हैं। ऑरेंज को सिलेक्ट करने के बाद वापस से मार्क साइटेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको Category में Fruits रखते हुए वापस से मार्क कर देना है। अब हमने इसको मार्क कर दिया। इसी तरीके से अब नीचे की तरफ हम जाते हैं, नीचे क्लिक करके हम स्क्रॉल करके पेजेस को नीचे की तरफ आ जाते हैं। अब आप देखेंगे यहाँ पर हमें वेजिटेबल्स दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पर हम वेजिटेबल्स की एक Category create करेंगे उसी तरीके से जैसे हमने Fruits की Category create की थी, और उसके बाद उसको भी हम मार्क कर देंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इस word को सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पर हमने क्लिक किया स्टार्टिंग में और उसके बाद पूरे लाइन को सिलेक्ट कर दिया और वापस से जैसे हमने मार्क साइटेशन पर क्लिक किया तो वो पूरा का पूरा मैटर हमारा यहाँ पर दिखाई दे गया। और उसके बाद यहाँ पर हम Category create करेंगे, तो यहाँ पर हम वापस से ड्रॉप डाउन वाले बटन पर क्लिक करेंगे। नीचे की तरफ आकर के आप किसी भी नंबर को सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर Category पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर इसकी जो Category का नाम हमें देना है वो हम देते हैं Vegetables. तो यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं Vegetables. Vegetables लिखने के बाद आप यहाँ पर रिप्लेस वाले बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद वेजिटेबल को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारी जो Category है वो यहाँ पर Vegetables ऐड हो चुकी है। और उसके बाद हम सेकंड वाली Category को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। इसको हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद पूरे मैटर को सेलेक्ट किया, वापस से मार्क सिटीजन पर क्लिक किया, मैटर हमारा यहाँ पर ऐड हो गया। वेजिटेबल Category हम रखते हुए यहाँ पर इसे मार्क कर देंगे। इसी तरीके से नीचे की तरफ हम जाते हैं, तीसरे वाले को भी हम सिलेक्ट कर लेते हैं। हमारी Category यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगी। Category में आपको वेजिटेबल रखना है और वापस से इसको मार्क कर देना है। इसी तरीके से बाकी की जितनी भी categories है आप इस तरीके से मार्क कर सकते हैं। तो फटाफट हम तीसरी Category को भी यहाँ पे मार्क कर लेते हैं। नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको Junk Food दिखाई देगा और Junk Food की आपको यहाँ पर categories दिखाई देंगी। तो फिलहाल हम फटाफट यहाँ पर वापस से इसको सिलेक्ट करते हैं, यानी इस पर क्लिक करते हैं इसकी Category को और मार्क सिटीजन पर क्लिक कर देते हैं। और इसके बाद वापस से इसका भी हम यहाँ पर Category create कर लेते हैं। तो वापस से ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे, नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, किसी भी नंबर को सिलेक्ट करके यहाँ पर हम Category पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम Category का एक नाम दे देते हैं, जैसे हम यहाँ पर दे देते हैं Junk Food. Junk Food नाम देने के बाद हम यहाँ पर रिप्लेस पे वापस से क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे Junk Food की Category यहाँ पे ऐड हो चुकी है और आपको सीधे मार्क बटन पर क्लिक कर देना है। नीचे की तरफ आप जाएंगे, सेकंड वाला जो हमारा Category है हम इसको सेलेक्ट करेंगे, वापस से मार्क सिटीजन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम सीधे मार्क पे क्लिक कर देंगे। मार्क पे क्लिक करने के बाद हम इसे यहाँ से क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद आप देखेंगे इसके नीचे की तरफ हमने अभी एक Category को यहाँ पर छोड़ रखा है। इसको मैंने यहाँ पर क्यों छोड़ा है इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले मैं इसका इंडेक्स create कर लेता हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सबसे पहले वाले पेज पर यहाँ पर चले जाएंगे। फर्स्ट पेज पर आने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको चले जाना है यहाँ पर वापस से रेफरेंस टैब पर, और रेफरेंस टैब में आपको यहाँ पर दिखाई देगा Insert Table of Authorities, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको केसेस दिखाई देगा, यानी आपको यहाँ पर एक फॉर्मेट दिखाई देगा कि इस तरीके का आप फॉर्मेट इंसर्ट कर रहे हैं।
और उसके बाद यहाँ पर आपको Categories दिखाई देगी। अब मान लीजिए हम केवल Fruits की Category को इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप सीधे फ्रूट को सेलेक्ट करके जैसे ही यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास केवल Fruits की Category यहाँ पर दिखाई देगी। इसके अलावा अगर आप वेजिटेबल को इंसर्ट करना चाहते हैं तो वेजिटेबल सेलेक्ट कर सकते हैं और Junk Food चाहते हैं तो Junk Food. बेसिकली हम चाहते हैं कि हमारे पास जितनी भी हमने Categories बनाई है वो सभी Categories हमारे यहाँ पर रिप्रेजेंट हो, तो उसके लिए आपको यहाँ पर ऑल को सेलेक्ट करना होगा। ऑल को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप टैप लीडर के अंदर अपने हिसाब से जो भी डॉट्स सेलेक्ट करना चाहते हैं या जो भी लाइनिंग सेलेक्ट करना चाहते हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। हम बाय डिफॉल्ट इसको वही रहने देंगे। और नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको फॉर्मेट भी दिखाई देगा, जिसमें से आप कोई भी फॉर्मेट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो बाय डिफॉल्ट जो फॉर्मेट हमारा यहाँ पर है हम उसी को रहने देते हैं और नीचे की तरफ हम सीधे ओके बटन पे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम ओके बटन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर Category वाइज जो भी हमारा Index था वो यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको काफ़ी सारे मार्क्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं पूरे पैराग्राफ में। तो इस मार्क को हटाने के लिए आपको सीधे जाना है यहाँ पर होम बटन पर और होम टैब पर जाने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा शो और हाइड का एक ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जितने भी आपके यहाँ पर ब्रेक्स लगे हुए थे या जितने भी आपके मार्क्स थे वो सभी यहाँ से हट चुके हैं। अब आप देखेंगे हमने Fruits में यहाँ पर तीन Category को ऐड किया था, वेजिटेबल में भी हमने तीन Category को ऐड किया था, बट यहाँ पर फिलहाल दो ही Category यहाँ पर आ रही है, पहली वाली Category यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है। इसी तरीके से Junk Food में हमने केवल दो Category को ही ऐड किया था। तो अब हमें करना क्या है, जो हमारी एक Category वेजिटेबल में यहाँ पर रिप्रेजेंट नहीं हो रही है तो उसको हम यहाँ पर अपडेट करेंगे। तो उसको अपडेट करने के लिए आपको वापस से वेजिटेबल वाले पेज पर जाना है, यानी हम चले जाते हैं Vegetables वाले पेज पर और पहली वाली Category को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। पहली वाली Category को सेलेक्ट करने के बाद आपको वापस से रेफरेंस टैब में जाना है और वापस से यहाँ पर Mark Citation पर क्लिक कर देना है। Mark Citation पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसको सेलेक्ट करके और आपको यहाँ पर Category सेलेक्ट करनी है। तो ये जो हमारी Category है वो वेजिटेबल है, तो यहाँ पर हम वेजिटेबल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर मार्क बटन पे क्लिक कर देंगे। मार्क करने के बाद अब हमारी जो लास्ट Category थी Junk Food वाली वो भी यहाँ पर नहीं आ रही थी, तो हम स्क्रॉल करके यहाँ पर नीचे चले जाते हैं। नीचे जाने के बाद आप देखेंगे सबसे लास्ट पेज में हमारा तीसरे नंबर पर आपको दिखाई देगा अफोर्डेबल प्राइस, यानी ये जो Category है वो हमारी Junk Food की Category है, तो उसको हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। सेम इसी तरीके से Mark Citation पर यहाँ पर हम मार्क करके क्लिक करेंगे और यहाँ से हम Vegetables की जगह पर यहाँ पर ले लेंगे Junk Food, और Junk Food लेने के बाद यहाँ पर हम मार्क बटन पे क्लिक कर देंगे। मार्क बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप इसे क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद आप यहाँ पर चले जाइए सबसे ऊपर जहाँ पर आपकी Table बनी हुई है, और उसके बाद आपको यहाँ पर जिस भी Category को ऐड कराना है, मान लीजिए हम वेजिटेबल वाली Category को ऐड कराना चाहते हैं तो सिंपली हम वेजिटेबल वाली Category को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक Update Table का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे हमारी तीनों Category यहाँ पर रिप्रेजेंट हो गई, यानी पहली वाली जो Category थी वो यहाँ पर नहीं आ रही थी, वो भी आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। सेम इसी तरीके से अगर हम Junk Food को अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर हमें Junk Food को सिलेक्ट करना होगा, यानी Junk Food पर क्लिक करना होगा और वापस यहाँ Update Table पर क्लिक करना होगा। जैसे हम Update Table पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे थर्ड वाला जो हमारा अफोर्डेबल प्राइस था वो यहाँ पर पेज नंबर फाइव पर है, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। वापस से आपको होम टैब पर जाना है और इस मार्क को यहाँ से हटा देना है। तो आप देखेंगे आपका जो Category वाइज इंडेक्स था वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप एम एस वर्ड के अंदर मार्क साइटेशन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।